कैसे हो प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने यूट्यूब चैनल पर। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ। मैं आपको रेगुलर नहीं पढ़ा पाया हूँ, इस बात का मुझे बहुत ज़्यादा दुख है, बहुत ज़्यादा अफसोस है। तो मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ आपसे मैं आपको रेगुलर पढ़ाऊँगा। और इसके अलावा एक छोटी सी जानकारी और देना है, मैंने एक दूसरा चैनल बनाया है friend of student 2.0, तो वहाँ पर भी मैं आपको कक्षा नौ की गणित पढ़ाऊँगा और रेगुलर वहाँ पर भी पढ़ाऊँगा, कंप्लीट कोर्स पढ़ाऊँगा। फर्स्ट चैप्टर से स्टार्ट कर रहा हूँ वहाँ, तो वहाँ पर भी आप क्लास नाइन्थ की मैथ पढ़ सकते हैं। उस चैनल का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, तो आप उस चैनल पर भी ज़रूर ज़रूर विजिट कर लें, ठीक है। तो चलिए आज की अपनी इस क्लास को शुरू करते हैं। तो आज आप प्रश्नावली तेरह दशमलव एक का प्रश्न नंबर एक पढ़ेंगे और इस अध्याय का नाम है पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। और प्रश्न आपको दिया है एक दशमलव पाँच मीटर लंबा, एक दशमलव दो पाँच मीटर चौड़ा और पैंसठ सेंटीमीटर गहरा प्लास्टिक का डिब्बा बनाया जाना है। भाई एक प्लास्टिक का डिब्बा बनना है जिसकी लंबाई, चौड़ाई और गहराई हमें दे रखी है। लंबाई और चौड़ाई ये हमें मीटर में दे रखी है, जबकि गहराई सेंटीमीटर में दे रखी है, ठीक है। इसे ऊपर से खुला रखना है, जो डिब्बा बनाया जाएगा वो ऊपर से खुला रहेगा, ठीक है। आगे है प्लास्टिक सीट की मोटाई को नगण्य मानते हुए, नगण्य का मतलब होता है ना के बराबर। तो जो प्लास्टिक सीट आप प्रयोग करोगे ना, उसकी मोटाई आप ना के बराबर मानोगे, ठीक है। फिर निर्धारित कीजिए, यहाँ हमें दो भाग दिए हैं। पहले भाग में हमसे कहा है डिब्बा बनाने के लिए आवश्यक प्लास्टिक सीट का क्षेत्रफल। भाई जिस प्लास्टिक से आप ये डिब्बा बनाओगे ना, उस प्लास्टिक का कुल क्षेत्रफल कितना है। और दूसरे भाग में हमसे कहा है इस सीट का मूल्य। भाई जो डिब्बा आप बनाओगे प्लास्टिक से, उस प्लास्टिक सीट का कुल मूल्य कितना है, कुल कितने रुपए की है। और साथ में हमसे कहा गया है यदि एक मीटर स्क्वायर सीट का मूल्य बीस रुपए है, मतलब आपको प्लास्टिक सीट एक मीटर स्क्वायर बीस रुपए मिलती है, तो कुल कितने मूल्य की होगी, कुल कितने रुपए की मिलेगी, ठीक है। तो दो भाग हैं इसके। तो चलिए अब सॉल्व करते हैं। पहले थोड़ा सा बेस समझा देता हूं ताकि आप आने वाले प्रश्नों को भी आसानी से सॉल्व कर पाएं। तो स्टूडेंट सबसे पहले हम डिब्बे की रफ आकृति बना लेते हैं, ठीक है, और बेस को अच्छी तरह समझ लेते हैं ताकि आगे आने वाले प्रश्नों को भी आप सॉल्व कर पाएँ। तो आपको एक प्लास्टिक का डिब्बा बनाना है और डिब्बा ये किस प्रकार का होगा भाई, घनाभ के आकार का। और घनाभ के आकार के डिब्बे के उदाहरण क्या क्या हो सकते हैं भाई, माचिस का डिब्बा, आपका ज्योमेट्री बॉक्स, सब क्या है, घनाभ के आकार के डिब्बे हैं। तो इनमें से आप कोई एक डिब्बा अपने पास रख लीजिए ताकि आपको चीज़ें समझ में आ जाएं। तो आप अपने पास माचिस रख लीजिए, ठीक है। यहाँ माचिस से भी मैं आपको समझाऊंगा। तो ये जो है ना, ये चीज़, ये हमारी लंबाई है, ठीक है, और ये है हमारी चौड़ाई, और ये है हमारी ऊंचाई या गहराई। भाई नीचे से ऊपर ऊंचाई हो जाएगी, ऊपर से नीचे गहराई हो जाएगी, ठीक है। तो लंबाई को हम एल से दिखाएंगे, चौड़ाई को हम बी से दिखाएंगे और ऊंचाई को हम एस से दिखाएंगे। तो ये हमारा घनाभ के आकार का डिब्बा, तो इसको हम लिख देते हैं घनाभ, ठीक है। अब हम घनाभ की बात करेंगे पहले, उसके बाद अपने प्रश्न पर जाएंगे। तो भाई घनाभ में कुल कितनी सतह होती हैं, तो इस माचिस को देखिए, एक सतह हमारी ये है ऊपर की और एक है इसके नीचे, ये वाली, दो सतह हो गई, ठीक है। तीसरी सतह हमारी ये रही सामने की, चौथी सतह हमारी ये रही, पांचवी सतह ये रही और छठी सतह ये रही। तो घनाभ में कुल कितनी सतह होती हैं भाई, छह सतह होती हैं, जिनको हम पृष्ठ या फलक भी बोलते हैं। तो घनाभ में कुल छह पृष्ठ होते हैं, ठीक है। एक बात आपको समझ में आ गई, ओके। अब आगे बढ़ते हैं। घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, इसके लिए फॉर्मूला क्या है। तो पहले फॉर्मूले की बात करते हैं। इसके लिए फॉर्मूला है दो ब्रैकेट में लंबाई गुणा चौड़ाई प्लस चौड़ाई गुणा ऊंचाई प्लस लंबाई गुणा ऊंचाई। ये है हमारा संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला, ठीक है। अब बात करते हैं संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल आखिर होता क्या है। तो भाई घनाभ में कुल छः पृष्ठ होते हैं, तो इन छः के छः पृष्ठों का क्षेत्रफल ही कहलाता है संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। दूसरी हम बात कर लेते हैं भाई घनाभ का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल। पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल, ये पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है और इसका फॉर्मूला क्या होता है। तो पहले फॉर्मूले की बात करते हैं। फॉर्मूला है इसका दो गुणा ऊंचाई गुणा ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई, ठीक है। ये हमारा पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला है, घनाभ का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब ये पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, ऊपर की सतह और नीचे की सतह को छोड़कर जितनी भी सतह बचती हैं चारों ओर की, भाई ऊपर की छोड़ दो नीचे की छोड़ दो, चार सतह बचती हैं, एक दो तीन चार, चारों ओर की चारों सतह, ठीक है, इनका कुल क्षेत्रफल पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल कहलाता है। तो इस फॉर्मूले से छह पृष्ठों का क्षेत्रफल मिलता है हमें और इस फॉर्मूले से चार पृष्ठों का, चारों ओर के चार पृष्ठों का क्षेत्रफल मिलता है, ठीक। अब देखिए प्रश्न में आपसे कहा है कि आपको डिब्बा बनाना है जिसमें ऊपर का भाग आपको खुला रखना है, यानी ऊपरी सतह आपको नहीं बनानी है। तो कुल कितनी सतह बनाएंगे आप? पांच सतह। इन पांच सतह को बनाने में जो प्लास्टिक लगेगी वही क्या होगी भाई? आवश्यक प्लास्टिक का क्षेत्रफल। ठीक है, तो इसको हम निकालेंगे कैसे, यहाँ लिख लेता हूँ। हमें पांच पृष्ठों का क्षेत्रफल निकालना है, वही हमारा आंसर होगा। तो इसको आप कैसे निकालेंगे, देखिए इस फॉर्मूले में से अगर हम माइनस कर दें, ये छः पृष्ठों का क्षेत्रफल है, अगर इसमें से हम माइनस कर दें इस ऊपर वाले पृष्ठ का क्षेत्रफल, तो हमें अपना उत्तर मिल जाएगा। एक पृष्ठ हमारा यहाँ से कम हो जाएगा, तो ये पांच पृष्ठों का क्षेत्रफल हो जाएगा। अब भाई ऊपर वाली सतह का क्षेत्रफल क्या होगा, ये आपकी लंबाई है और ये आपकी चौड़ाई है। भाई जो घनाभ होता है उसके, उसकी जो सतह होती हैं वो कैसी होती हैं, आयताकार होती हैं, आयताकार। तो भाई आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई। तो ऊपरी सतह का क्षेत्रफल क्या है, लंबाई गुणा चौड़ाई। तो इस संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल में से अगर हम ऊपर वाले पृष्ठ का क्षेत्रफल घटा देते हैं, माइनस कर देते हैं, माइनस, तो उत्तर में आपको क्या मिलेगा, छः पृष्ठीय क्षेत्रफल में से आपने एक पृष्ठीय क्षेत्रफल माइनस कर दिया तो उत्तर मिलेगा पांच पृष्ठीय पृष्ठों का क्षेत्रफल। ठीक है, वही आपका आंसर हो जाएगा। एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका, आपको क्या करना, पास पृष्ठीय क्षेत्रफल में प्लस कर लेना है। देखिए यहाँ चार पृष्ठों का क्षेत्रफल निकलेगा, आपको निकालना पांच पृष्ठों का, तो आपको क्या करना है, इसमें प्लस करना है नीचे वाले पृष्ठ का क्षेत्रफल। ऊपर वाला तो आपको बनाना ही नहीं है ना, तो नीचे वाले पृष्ठ का क्षेत्रफल। पास पृष्ठीय क्षेत्रफल में क्या होगा, चारों ओर के पृष्ठों का क्षेत्रफल और एक छूट जाएगा हमारा नीचे वाला, तो इसको आपको प्लस कर लेना है। नीचे वाले पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होगा, लंबाई गुणा चौड़ाई, लंबाई गुणा चौड़ाई। तो ये टोटल कितना हो जाएगा, चार पृष्ठों का क्षेत्रफल प्लस एक पृष्ठ का क्षेत्रफल, ये हो जाएगा पांच पृष्ठ का क्षेत्रफल। और यहाँ पर भी ऊपर वाला पृष्ठ, पृष्ठ का क्षेत्रफल नहीं है। ठीक है, तो इस तरह से आप इस प्रश्न को सॉल्व कर सकते हैं, फर्स्ट तरह से और सेकंड तरह से। तो मैं आपको सेकंड मेथड बताऊंगा। ठीक है, तो स्टूडेंट सबसे पहले आपको अपनी मापें लिख लेनी है, जो मापें आपको दे रखी हैं। ठीक है, यहाँ पर हम फर्स्ट पार्ट को सॉल्व कर रहे हैं। तो डिब्बे की लंबाई एल से दिखाएंगे, ये है एक दशमलव पाँच मीटर, चौड़ाई बी से दिखाएंगे, ये है एक दशमलव दो पाँच मीटर, और गहराई बोलिए चाहे ऊंचाई बोलिए, इसको हम एस से दिखाएंगे, ये हमारी पैंसठ सेंटीमीटर। तो यहाँ लंबाई और चौड़ाई मीटर में है, जबकि गहराई सेंटीमीटर में है। तीनों ही मापें एक ही मात्रक में होनी चाहिए, चाहे मीटर में चाहे सेंटीमीटर में। तो हम सेंटीमीटर को मीटर में बदल लेते हैं। तो भाई सेंटीमीटर को मीटर में बदलने का तरीका क्या है, सेंटीमीटर को सौ से भाग दे दीजिए।
तो ये बन गया हमारा मीटर। अब आपको दशमलव में मान निकालना है तो सौ से पैंसठ को भाग दे लीजिए, तो आपको मिलेगा जीरो दशमलव छः पाँच मीटर। ठीक है, तीनों ही मापें हमारी मीटर में हो गई हैं। अब हम अपना आंसर निकाल लेते हैं। क्या निकालना है? आवश्यक प्लास्टिक सीट का क्षेत्रफल। तो आपको लिखना है आवश्यक, आवश्यक प्लास्टिक सीट का क्षेत्रफल। ठीक है, यहाँ हम निकालेंगे क्षेत्रफल। तो क्षेत्रफल क्या होगा? सेकंड मेथड यूज़ करूँगा मैं, तो मैं लिखूँगा घनाभा, घनाभाकार डिब्बे का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस नीचे के आयताकार, आयताकार पृष्ठ का क्षेत्रफल। ठीक है, ये हो जाएगा चारों ओर के चारों पृष्ठ का क्षेत्रफल और प्लस नीचे के आयताकार पृष्ठ का क्षेत्रफल, तो पांच पृष्ठों का क्षेत्रफल हो जाएगा ये। तो यहाँ पहले हमें फॉर्मूला लिखना है। तो घनाभाकार डिब्बे का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल, इसका फॉर्मूला है दो गुणा ऊंचाई गुणा ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई। ठीक है, और प्लस इसका फॉर्मूला लंबाई गुणा चौड़ाई, आयताकार पृष्ठ का क्षेत्रफल। ओके, अब हमें अपने मान रख लेने हैं इसमें। तो दो गुणा ऊंचाई है ज़ीरो दशमलव छः पाँच गुणा लंबाई एक दशमलव पाँच प्लस चौड़ाई एक दशमलव दो पाँच, ठीक है, प्लस लंबाई हमारी एक दशमलव पाँच गुणा चौड़ाई है हमारी एक दशमलव दो पाँच। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए। तो दो की और पैंसठ की गुणा करते हैं पहले, ठीक है। तो दो दूनी दो पंजे दस, हासिल एक, और दो छंग बारह, बारह और एक तेरह। अब आप अपना दशमलव रखिए एक दो, दो अंक से पहले तो यहाँ एक दो, यहाँ पर हमारा दशमलव आ जाएगा, ठीक है। और ब्रैकेट में आपको इनको जोड़ना है, तो ये भी मैं आपको समझा देता हूँ। वैसे तो आपको जोड़ना आता ही होगा, लेकिन एक बार यहाँ समझा देता हूँ। तो हमें ये जोड़ना है एक दशमलव दो पाँच प्लस एक दशमलव पाँच। तो इस दशमलव को इस दशमलव के नीचे रखिए। राइट, राइट हैंड साइड में आपका पाँच है तो इधर पाँच लिख लीजिए, और लेफ्ट हैंड साइड में आपका एक, तो इधर एक लिख लीजिए। अब इनको जोड़ लीजिए, तो पाँच के नीचे कुछ नहीं, पाँच ऐसे ही आ जाएगा। दो के नीचे पाँच है, दो प्लस पाँच सात हो जाएगा। दशमलव के नीचे दशमलव, और एक प्लस एक ये हो जाता है दो, तो यहाँ ब्रैकेट में हो जाएगा दो दशमलव सात पाँच, ठीक है, प्लस अब इन दोनों की हमें गुणा कर लेनी है, तो एक दशमलव दो पाँच गुणा एक दशमलव पाँच, तो भाई दशमलव को आप भूल जाओ दोनों संख्याओं में, तो 125 और 15 ही गुणा कीजिए। तो पचम पच्चीस का पाँच हासिल दो, पाँच दूनी दस, दस दो बारह हासिल एक, पाँच एक कम पाँच, पाँच और एक छः, ठीक है। अब एक से एक पंजे पाँच, एक दूनी दो और एक एक कम एक, पाँच सात आठ और एक। अब हमें अपना दशमलव लगाना है, तो एक दो तीन अंक हैं, तो इधर से एक दो तीन, तीन अंक से पहले यहाँ दशमलव, तो भाई इनकी गुणा हो जाएगी एक दशमलव आठ सात पाँच, ठीक है। अब आप जैसे ही ब्रैकेट हटाएंगे तो भाई एक दशमलव तीन ज़ीरो की गुणा इससे हो जाएगी, तो आपको क्या मिलेगा, गुणा कर लेते हैं इसकी भी, तो ये हो जाएगा भाई एक सॉरी दो दशमलव सात पाँच की गुणा हमें करनी है एक दशमलव तीन ज़ीरो, तो तीन के बाद केवल ज़ीरो ही है तो इसको हटा दीजिए, ठीक है, लगाओ या मत लगाओ कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो हम एक दशमलव तीन से गुणा करेंगे, तो तीन पंजे पंद्रह, दशमलव दोनों के भूल जाना अभी, ठीक है। तो तीन पंजे पंद्रह, पंद्रह का पाँच हासिल एक, तीन सत्ते इक्कीस और एक बाईस हासिल दो, फिर तीन दूनी छः, छः दो आठ, ठीक है ना गुणा, ओके। अब एक से एक पंजे पाँच, फिर एक सत्ते सात, फिर एक दूनी दो, तो ये हो जाएगा पाँच सात, सात और आठ पंद्रह हासिल एक, दो और एक तीन। अब अपना दशमलव लगा लीजिए, एक दो तीन, एक दो तीन, यहाँ दशमलव आ जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ मिलेगा भाई इन दोनों की गुणा से तीन दशमलव पाँच सात पाँच। यहाँ से देखिए हमने यहाँ ज़ीरो हटा दिया है, तीन के बाद केवल ज़ीरो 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 ही हैं, तो इनको आप हटा सकते हो, इनसे कोई मतलब नहीं है, ठीक है, और लगा भी सकते हो। तो हमने यहाँ से हटा दिया है, तो एक्चुअली में एक दशमलव तीन ज़ीरो क्या है, एक दशमलव तीन है, ठीक है। इन दोनों की गुणा हमें ये मिल गई, प्लस ये एक दशमलव आठ सात पाँच। अब इन दोनों को हमें प्लस करना है, तो भाई तीन दशमलव पाँच सात पाँच इसमें प्लस करेंगे हम एक दशमलव आठ सात पाँच, तो दशमलव के नीचे दशमलव, लेफ्ट हैंड पर एक है और राइट हैंड पर हैं आठ सात पाँच, ठीक, इस तरह से लिखना होता है। तो पाँच और पाँच दस हासिल एक, सात सात चौदह और एक पंद्रह, फिर हासिल एक, तो आठ और पाँच तेरह, तेरह और एक चौदह, फिर हासिल एक, दशमलव के नीचे यहाँ दशमलव रख लो, तीन और एक चार, चार और एक पाँच, तो जोड़कर मिला आपको भाई फाइनल आंसर पाँच दशमलव चार पाँच ज़ीरो, और उत्तर होगा ये मीटर स्क्वायर में। किसमें होगा, मीटर स्क्वायर में, क्षेत्रफल है ना। आप इसको भी इस तरह से लिख सकते हो भाई, ये जीरो हटाकर लिख सकते हो, पाँच दशमलव चार पाँच मीटर स्क्वायर। तो ये हो गया भाई हमारा फर्स्ट पार्ट का आंसर।
भाई कितनी प्लास्टिक सीट की आवश्यकता, आवश्यक प्लास्टिक प्लास्टिक सीट का क्षेत्रफल, तो ये हमारा पाँच दशमलव चार पाँच मीटर स्क्वायर। तो यहाँ लिख लीजिए आवश्यक प्लास्टिक सीट का क्षेत्रफल पाँच दशमलव चार पाँच मीटर स्क्वायर। तो ये हो गया भैया आपका आंसर, ठीक है। अब हमें सेकंड पार्ट को सॉल्व करना है। तो सेकंड पार्ट में हमें क्या बताना है, प्लास्टिक का कुल मूल्य। तो आपको लिखना है प्लास्टिक सीट का कुल मूल्य क्या होगा भाई। अगर मैं कहूँ एक पेन का मूल्य पाँच रुपये है तो दस पेन का कितना होगा, तो आप पाँच की और दस की गुणा कर दोगे, दस पेन का आ जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से हमें सवाल में एक मीटर स्क्वायर का मूल्य दे रखा है, तो एक मीटर स्क्वायर का मूल्य कितना दे रखा है, बीस रुपये। और डिब्बा बनाने में कुल कितनी प्लास्टिक लगी है भाई, पाँच दशमलव चार पाँच मीटर स्क्वायर। तो हमें बीस की और इसकी गुणा कर लेनी है, तो हम लिखेंगे पाँच दशमलव चार पाँच गुणा बीस और आपको उत्तर मिलेगा रुपए में, ठीक है। तो गुणा कर लेते हैं ज़ीरो, अब दो से दो पंजे दस का जीरो हासिल एक, दो चौक आठ, आठ और एक नौ, और फिर दो पंजे दस। अब अपना दशमलव लगाइए, एक दो एक दो यहाँ पर आ जाएगा, ये हो जाएगा रुपए, ठीक है। आप इसमें दशमलव के बाद जीरो जीरो तो इसको हटा सकते हैं, तो ये है आपका उत्तर एक सौ नौ रुपये, ठीक है। ये हो गया आपका सेकंड पार्ट, दोनों ही पार्ट आपके सॉल्व हो गए। तो उम्मीद करता हूँ ये सवाल आपको समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो लेक्चर में अगले सवाल के साथ, तब तक के लिए।